हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम देखेंगे किस तरीके से हमने wall texture करना है। ये granules होते हैं, ये इसी कलर के अंदर आते हैं, रेडीमेड बने आते हैं और ये 25 केजीज़ के बैग में आते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज़ के होते हैं। तो आपको मैं इसकी वीडियो के एंड में बताऊंगा किस तरीके से आप इसको करवा सकते हैं अपने घर पे और अपने नियर बाई कैसे इसको अपने डीलर को फाइंड करना है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, इसको हमने बकेट के अंदर प्रॉपरली मिक्स कर लेना है। सबसे पहले अपने बैग से निकाल कर इसको प्रॉपरली मिक्स कर कर इसको बकेट के अंदर केमिकल के और वाटर के साथ प्रॉपरली अच्छी तरह कंटिन्यूसली मिक्स करना है। ये आपके पास अगर मिक्सचर है तो आप उससे कर सकते हैं या हाथ से भी कर सकते हैं। जितना अच्छा मिक्स करेंगे उतना अच्छी इसकी बॉन्डिंग रहेगी। केमिकल इसका एक तरह का बॉन्डिंग एजेंट होता है। इसके अंदर एक केमिकल पाउडर भी निकलता है, वो आपको मैं वीडियो में दिखाऊंगा आगे। उस प्रॉपर उसमें मिक्सिंग कैसे करनी है जब बैग से निकलता है ये। तो इस तरीके से आपने प्रॉपरली इसको मिक्स कर लेना है। ये कहीं भी आप एक्सटीरियर फेस इंटीरियर में करवा सकते हैं। इसके अंदर बहुत अलग अलग तरह के शेड्स आते हैं। आप वो शेड कार्ड को भी आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। ये granules होते हैं, फ्लैक्स, टेक्सचर वगैरह सारा कुछ आता है। लक्स्टर कंपनी का है ये और बहुत सारी कंपनियाँ इसमें बनाती हैं। मेनली राजस्थान का होता है, राजस्थान में ये इजीली अवेलेबल होता है। तो बाकी आप जहाँ भी रहते हैं वहाँ पर अवेलेबल हो जाएगा ये। तो जैसे देख रहे हैं ये जो केमिकल डाल रहे थे ये होता है granules का फाइव लीटर का पैक में आता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर Luxter surface coating private limited company का नाम वगैरह सब कुछ मेंशन किया गया है। तो जैसे देख रहे हैं ये हमारा प्लस्तर हो रखा है फ्रंट के अंदर, तो ये पैड के ऊपर वर्क हो रहा है। अगर आपका फ्रंट के अंदर काम है ज़्यादा हाइट पे तो ये पैड के ऊपर काम होएगा, क्योंकि कई बार आगे अगर वायर्स वगैरह का प्रॉब्लम होती तो ये पैडिंग का काम है। तो इस तरीके से आपने देखिए ट्रॉवल के हेल्प से, गुरमाला जिसको कहते हैं, उसकी हेल्प से इसको चढ़ाना है ऊपर हमें सरफेस के ऊपर। और इस तरीके से फिनिशिंग देनी होती है बाद में। ये देखिए, तो ये अभी आपको वाइट वाइट लग रहा है, मगर ये सूखने के बाद प्रॉपरली रेड कलर का जिस तरह का granules थे उस तरह का सरफेस तैयार हो जाएगा। एंड में मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से प्रॉपरली हमारा कंप्लीट हुआ है प्रोजेक्ट, तो आपको एक आइडिया मिल जाए किस तरीके की लुक आती है इसकी। पूरी स्टोन लुक आएगी, बाकी आप दिखाऊंगा आपको मैं एंड में। तो जैसे देख रहे हैं ट्रॉवल की हेल्प से ईजिली हम इसको चढ़ा सकते हैं ऊपर। पेंटर भी कर सकते हैं ये वर्क, और कोई स्पेशल होते हैं वो भी कर सकते हैं, स्पेशल कारीगर भी होते हैं इनके। ये आपको कंपनी में जब आप पूछेंगे तो आपको प्रोवाइड हो जाएगा बंदा। तो इस तरीके से देखिए आप इसको कर सकते हैं कम्प्लीटली।
और पूरा ये प्रॉपरली फिनिशिंग का वर्क होता है। तो प्लस्तर जितना अच्छा हो तो उतना अच्छा वर्क होगा आपका, अगर प्लस्तर इतना अच्छा नहीं होगा तो प्रॉब्लम आएगी। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये हमारा दूसरा कलर है। तो इस तरीके से हमें देखिए एक बैग आता है इसका लक्ष्य ब्रांड का, और ये जो पाउडर निकाल, इसमें बैग में से पाउडर निकल,
जो ये पाउडर निकला है इसको हम सीएमसी पाउडर कहते हैं और इस पाउडर को ये बैग से निकलेगा, इसको आपको अलग से परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं है। इसको हमने प्रॉपरली इसको मिक्स कर लेना है। इस पाउडर के हेल्प से granules अलग अलग रहते हैं और वर्किंग अच्छी से होती है और इसकी बाइंडिंग जो स्ट्रेंथ होती है बढ़ती है। तो इसको हमने प्रॉपरली अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। इसको मिक्स करना ज़रूरी होता है। और बाकी जो इसका प्रोसेस है सेम है, जैसे हमने रेड वाले को किया था केमिकल डालकर, सेम केमिकल होता है, उसको पानी के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लेना है और इसकी वर्किंग फिर स्टार्ट कर देते हैं प्रॉपरली। देखिए इस तरीके से हमने इसको तैयार कर लिया है। बाद में ट्रॉवल की हेल्प से इसको चढ़ा देंगे वॉल्स के ऊपर। तो इस तरीके से हमने इसको काम कंप्लीट होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इसको आप कहीं भी कर सकते हैं, एक्सटीरियर इंटीरियर फेस पे, और इसकी कॉस्टिंग भी ज़्यादा नहीं पड़ती है। जैसे फ्रंट में टाइल्स लगवाते हैं उससे तो बहुत ही कम कॉस्ट पड़ती है इसकी। इसको आप कहीं भी करवा सकते हैं, इसकी कभी इसको बाहर कोई ख़राब नहीं होता, ये लाइफ टाइम होता है जब तक इसके ऊपर ठोक कोई ठोके इसे तोड़े ना, क्योंकि इसकी लाइफ बहुत ज़्यादा है। पानी के अंदर ये बल्कि और हार्ड होता रहता है बरसात के अंदर। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, एक आप करवा सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है कंपनी का मैंने, और कस्टमर केयर का नंबर भी दे रखा है, जिससे कि आप इस इनको कॉल करके पूछ सकते हो कि कहाँ पर हमारा डीलर है नियर बाई, और वहाँ पर जाके आप डीलर के थ्रू मटेरियल परचेज़ कर सकते हैं, और वहीं से आपको डीलर के थ्रू भी जो कारीगर होते हैं करने वाले वो मिल जाएंगे। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ सूखने के बाद किस तरीके से हमारा लगता है, और आपको आइडिया मिल जाएगा कैसा आपकी लुक आती है घर की।
तो फ्रेंड जैसे देख रहे हैं ये हमारा कंप्लीट हो चुका है, और ये देख सकते हैं जब धूप नहीं निकली थी तो इस तरीके का ये लुक आ रही थी, रेड और ये लाइट कलर के अंदर। और जब ये धूप निकली तो देखिए किस तरीके से स्टोन की तरह ये शाइन कर रहे थे। तो ये बहुत ही एक चीप एंड बेस्ट आउटडोर का टेक्सचर है, तो इसको आप ज़रूर करा सकते हैं। मैंने कंपनी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और फ़ोन नंबर भी दे रखा है, तो आप कॉन्टैक्ट करके उनसे पूछ सकते हैं कि ये आपके एरिया के नियर बाई कहाँ पर होता है। Okay friends, have nice day.